ऐड्हीसिव कंपनीज पर रखिए नजर, स्पेशली एस्ट्रल जो आज बढ़िया एक्शन में, पिडिलाइट लाइफ हाई पर है, एक और छोटी कंपनी इस स्पेस से ही जुड़ी जहां पर आपको रखनी है नजर, क्योंकि डिमांड अच्छी है और गिरते रॉ मटेरियल प्राइसेस से डबल फायदा इनको होते हुए दिख रहा है। तो आइए कुछ समझते हैं क्या फैक्टर्स हैं जो इतनी शानदार तेजी इन स्टॉक्स में आ रही है। नूपुर है हमारे साथ तैयार, नूपुर बताइए।
बिल्कुल जबरदस्त एक्शन है सारे के सारे स्टॉक में। पिडिलाइट आज life all time high level पे, एस्ट्रल में भी काफी अच्छी तेजी, 6% ऊपर है आज स्टॉक, इनफैक्ट 9% दूर है अपने 52 वीक हाई लेवल से। और जो एचपी एड्रेसिव है वहां भी काफी अच्छी तेजी आती दिखे। स्टॉक जर्नी देखे तो हमें क्लियरली पता चलेगा कि कितनी अच्छी डिमांड है आने वाले क्वार्टर्स में। जो कमोडिटी प्राइस का जो अब मैं जो अब थोड़ी नमी आती दिखी है उसी के चलते जो मार्जिन इंप्रूवमेंट होंगे उसी का रिजल्ट शायद स्टॉक परफॉर्मेंस में भी नजर आ रहा है। पिडिलाइट का अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में ये स्टॉक 14% से ऊपर है, बीस परसेंट ऊपर है छह महीने में। एस्ट्रल के भी सेम स्टोरी है, ट्वेंटी परसेंट अप है वन मंथ में, ट्वेंटी वन परसेंट सिक्स मंथ्स में। और जो नई लिस्टिंग हुई थी एचपी एड्रेसिव की वो भी अभी लिस्टिंग से चालीस परसेंट ऊपर ट्रेड करा है। अब क्या रीजंस है कि ये स्टॉक्स में इतना मोमेंटम दिख रहा है? फिलहाल जो बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन स्पेस है वहां पे एड्रेसिव और, और सील इन की जो डिमांड है वो काफी ज्यादा है। सुबह हमने डिस्कस किया था कि रियल स्टेट में कि, किस हिसाब से रिवाइवल दिख रहा है। वरुण ने बताया था कि ये प्रॉपर्टी जो प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन है मुंबई में वो 10 साल के सबसे ऊंचे स्तर पे, इससे डायरेक्ट इंपैक्ट आता है एंड जो बाय प्रोडक्ट कंपनीज होती है उनके लिए। और एडिशनली जो नॉर्थ अमेरिका और यूरोप है वहां पे एनवायरमेंटल रेगुलेशंस के चलते ये सारी कंपनीज और ये सारे प्रोडक्ट्स के जो प्लांट है वहां पे क्लोजर्स आते दिखे। उसी के चलते अगर कोई सप्लाई चेन कंसर्न्स होते तो भारतीय कंपनी या जो दूसरे देशों की कंट्रीज है वहां पे डायरेक्ट इंपैक्ट, डायरेक्ट फायदा आते मिलता है। और जो रॉ मटेरियल के प्राइसेस, हमने ऑयल के प्राइसेस देखे वहां पे भी थोड़ी गिरावट आती दिखी है। अगर रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन की मैं बात करूं तो पिडिलाइट का जो रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन है एड्रेसिव और सीलेंट से वो 53% का, तो काफी मेजर चंक वहां से आता है। एस्ट्रल का भी 23% का है और जो न्यू लिस्टिंग है एचपी एड्रेसिव उसका तो 100% बिजनेस यही है। मार्केट आउटलुक अगर हम देखें, जो मैनेजमेंट की कमेंट्री आई थी पोस्ट क्यू वन और इनफैक्ट जो रिसेंट इंटरव्यूज हुए वहां से ये सीधा संकेत है कि अच्छे जो मानसून है और जो हाउसिंग और होम इंप्रूवमेंट है वहां से जो डिमांड है वो काफी स्ट्रांग है आने वाले क्वार्टर्स को लेके। Uh, साथ ही साथ एस्ट्रल से जब हमने बात की थी Zee Business पे अगस्त थर्टी को, वहां पे उन्होंने कहा था कि पहली तिमाही में uh, जो मार्जिन पे दबाव था वो जो इन्वेंट्री लॉसेस के चलते था, लेकिन क्वार्टर थ्री से इन्वेंट्री लॉसेस कम होते दिखेंगे। कमोडिटी प्राइस में जो गिरावट है उसके चलते मार्जिन स्टेबल इनफैक्ट इंप्रूव होते नजर आएंगे और वैल्यू और जो वॉल्यूम ग्रोथ है वहां पे कोई फिलहाल प्रॉब्लम नहीं है। और फेस्टिव सीजन से इन कंपनीज को भी फायदा होता है क्योंकि डिमांड अच्छी होती है तो रेवेन्यू में आपको आते दिखती है।
हम्म, तो ये है कुछ फैक्टर्स। और अभी शरद जी भी बात कर रहे थे, अच्छे डिमांड एनवायरनमेंट लग रहा है इन कंपनीज के लिए, बिल्डिंग, रियल एस्टेट मटेरियल और उससे जुड़ी स्पेस में ऑलरेडी अच्छी तेजी बनी हुई है। और यहाँ पर भी आप देखिए जबरदस्त एक्शन है। एचपी एडहेसिव्स भी अब रिएक्ट कर रहा है और स्टॉक को आपको तेजी में आते हुए दिख रहा है।